दोस्तों, Bollywood इंडस्ट्री में ग्लैमर का तड़का ऐसा है कि जिसकी वजह से Actresses को बहुत ही छोटे-छोटे कपड़े पहनकर सीन्स शूट करने पड़ते हैं और इवेंट्स हों या पार्टीज हों, ज़्यादातर ये bollywood Actresses बहुत short dresses में ही नजर आती हैं। लेकिन आज की वीडियो में हम आपको ये बताने वाले हैं कि ऐसी कौन सी Actresses हैं जो बहुत मोटी रकम चार्ज करती हैं और इसके बदले वो स्क्रीन पर बहुत ही छोटे-छोटे कपड़े पहनने से भी परहेज नहीं करती। सबसे पहले बात करते हैं हॉट अभिनेत्री बार्बी डॉल Katrina Kaif की। Katrina Kaif ने Tiger Zinda Hain फिल्म में बहुत ही बेहतरीन काम किया था। वहीं अगर देखा जाए तो इस फिल्म के शुरुआती scenes में Katrina Kaif का घर बर्फीले इलाके में नजर आता है। वहीं जहां इस बर्फीले इलाके में Salman खान स्वेटर और जैकेट्स में नजर आ रहे हैं, तो वहीं Katrina Kaif ने बहुत ही मामूली सा night suit पहना हुआ है और इतने छोटे शॉर्ट्स में Katrina Kaif बर्फ के बीच में नाचती हुई नजर आ रही हैं। वहीं अगर Bollywood की धक धक गर्ल माधुरी दीक्षित की बात करें तो माधुरी दीक्षित और अनिल कपूर की एक फिल्म आई थी पुकार। ये गाना भी अलास्का के बेहतरीन बर्फीले पहाड़ी इलाकों में शूट हुआ था। इस गाने में जहां अनिल कपूर ने तो बहुत ही भारी कपड़े, leather jacket, स्वेटर्स, शूज और सब कुछ पहना हुआ है, तो वहीं माधुरी दीक्षित शिफॉन की हल्की सी साड़ी में लहराती हुई नजर आ रही है। अब बात करते हैं Bollywood की सबसे खूबसूरत अभिनेत्री ऐश्वर्या राय बच्चन के बारे में। तो Bollywood की इस खूबसूरत अभिनेत्री ने भी मोहब्बतें फिल्म के लिए शाहरुख खान के साथ एक गाना शूट किया था। ये गाना था हमको हमी से चुरा लो। ये सॉन्ग भी बर्फीले पहाड़ी इलाके में शूट हुआ था। इस गाने में भी जहां शाहरुख खान स्वेटर और जैकेट्स में नजर आ रहे हैं, वहीं ऐसे बर्फीले मौसम में भी ऐश्वर्या को नेट की बहुत ही हल्की हल्की साड़ियों में दिखाया गया था, जिससे हमें भी यकीन है कि ऐश्वर्या की ठंड से कुल्फी जम गई होगी। वहीं अगर Bollywood की डीवा सुष्मिता सेन की बात करें तो सुष्मिता सेन मैं हूं ना फिल्म में नजर आई थी, जिसकी शूटिंग सेंट पॉल स्कूल में हुई थी, जो दार्जिलिंग में है। वहीं दार्जिलिंग के सर्दी भरे मौसम में जहां बाकी हीरोज को स्वेटर्स और जैकेट्स में दिखाया गया था, वहीं सुष्मिता सेन जो इस फिल्म में एक टीचर के रोल में थी, उन्हें शिफॉन साड़ीज और बैकलेस ब्लाउज में देखा गया था। वहीं अगर बात करें अमृता राव की, तो इस फिल्म में सुष्मिता सेन के साथ अमृता राव ने भी बहुत छोटे-छोटे कपड़े पहने थे। इस फिल्म की शूटिंग दार्जिलिंग में हुई थी, ये तो आप जानते ही हैं, और दार्जिलिंग का मौसम कितना ठंडा रहता है ये भी आप जानते होंगे। इस फिल्म के कई scenes में या इस फिल्म के गानों में हीरोज को तो गर्म कपड़ों में दिखाया गया है, लेकिन हीरोइनों अमृता राव और सुष्मिता सेन को बहुत ही छोटे-छोटे कपड़ों में दिखाया गया है। वहीं जूही चावला ने भी शाहरुख खान के साथ फिल्म डर में काम किया था। इस फिल्म में एक गाना था तू मेरे सामने मैं तेरे सामने। इस गाने की शूटिंग बर्फीले पहाड़ी इलाके में हुई थी और इस गाने में भी आप साफ देख सकते हैं कि जूही चावला ने कितने छोटे कपड़े पहने हैं, लेकिन उन्हें ठंड बिल्कुल नहीं लग रही।
वहीं अगर श्रीदेवी की बात करें तो श्रीदेवी ने भी चांदनी फिल्म में ऋषि कपूर के साथ बर्फीले पहाड़ी इलाकों में कई गानों की शूटिंग की है। लेकिन इस फिल्म के टाइटल सॉन्ग में जहां ऋषि कपूर स्वेटर्स और पुलोवर्स में नजर आए, वहीं श्रीदेवी शिफॉन और नेट की हल्की हल्की साड़ियों में नजर आई। वहीं अगर बात करें अमीषा पटेल की तो अमीषा पटेल ने भी अपनी पहली फिल्म ऋतिक रोशन के साथ की थी। वहीं इनकी फिल्म का काफी पार्ट न्यूजीलैंड में शूट हुआ था और न्यूजीलैंड के बर्फीले इलाकों में ऋतिक रोशन और अमीषा पटेल के कई सीन्स शूट हुए थे। खास करके इसके गानों में ऋतिक रोशन तो leather jacket में नजर आ रहे हैं, वहीं अमीषा पटेल को बहुत ही कम कपड़ों में दिखाया गया है। वहीं अगर Alia Bhatt की बात करें तो Alia Bhatt ने भी अपने फिल्मी करियर की शुरुआत film Student of the Year से की थी और इस फिल्म में भी इन्हें बहुत ही छोटे कपड़ों में दिखाया गया, जहां Alia Bhatt ने बहुत ही शॉर्ट स्कर्ट्स और क्रॉप टॉप्स में सीन किए, तो वहीं इस फिल्म के लीड एक्टर्स Varun Dhawan और Siddharth Malhotra को फुल जैकेट्स, स्वेटर्स और ब्लेजर्स में दिखाया गया था। इस फिल्म का एक गाना Ishq Waala Love Kashmir में शूट हुआ था। इस गाने के अंदर भी आप साफ देख सकते हैं कि हीरो को तो स्वेटर गर्म कपड़ों में दिखाया गया है, वहीं Alia Bhatt को बहुत ही छोटी Dresses में इस गाने की शूटिंग करनी पड़ी थी। वहीं अगर बात करें काजोल की तो काजोल ने भी फिल्म दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे के एक गाने में बहुत ही छोटे कपड़े पहने हैं। इस गाने की शूटिंग स्विट्जरलैंड के बर्फीले इलाके में हुई थी, जहां शाहरुख खान ने तो leather jacket पहनी हुई है, लेकिन काजोल को एक रेड कलर की बहुत ही सेक्सी स्लीवलेस और short ड्रेस में और बूट्स के साथ दिखाया गया है। काजोल का ये गाना था जरा सा झूम लूं मैं, जिसमें काजोल बहुत ही सेंशुअल अवतार में नजर आई थीं। वहीं काजोल और शाहरुख खान की एक और फिल्म है दिलवाले, जिसके गाने गेरुआ की शूटिंग आइसलैंड की खूबसूरत वादियों में हुई थी, जहां इस गाने में शाहरुख खान leather jacket, थर्मल्स या ब्लेजर्स में नजर आए, तो वहीं काजोल इस गाने में शिफॉन की हल्की फुल्की साड़ियों में नजर आई थीं। दोस्तों, अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें। साथ ही Bollywood इंडस्ट्री से जुड़ी और भी ऐसी ही मसालेदार खबरें जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लें। फिर मिलूंगी Bollywood की एक और ऐसी ही चटपटी खबर के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।